Hey everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ रक्षाबंधन मेकअप ट्यूटोरियल, बहुत ही सस्ते, आसान, अफोर्डेबल ऐसे प्रोडक्ट के साथ। सस्ते प्रोडक्ट के साथ क्यों बोल रही हूँ मैं आप लोगों को, क्योंकि हमारा जो बजट होता है ना वो ऑलरेडी इधर उधर हो जाता है। रक्षाबंधन के दिन हर एक लड़की को लगता है कि हम लोग स्पेशल दिखने चाहिए, अच्छे दिखने चाहिए। ऊपर से हमारी ड्रेसेस की शॉपिंग, टॉप की शॉपिंग, लहंगा की शॉपिंग, सब कुछ शॉपिंग में चला जाता है। तो हमारा जो मेकअप का बजट होता है ना वो भी इधर उधर हो जाता है। तो चलिए बहुत ही सस्ते, आसान, अफोर्डेबल ऐसे प्रोडक्ट के साथ हम लोग आज का मेकअप करते हैं। तो चलिए दोस्तों फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप ना सच्चे भाई की बहन होगी तो पहले इस वीडियो को लाइक कर दोगी अभी स्टार्ट में ही। दोस्तों चलिए टारगेट रखते हैं कि कम से कम 50 लाइक इस वीडियो पर आने ही चाहिए। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं।
तो चलिए दोस्तों सबसे पहले स्किन केयर कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा मेरे फेस के ऊपर रोज़ वाटर इस्तेमाल कर लूँगी। इससे क्या होगा ना, हमारा जो पोर्स होंगे वो क्लोज हो जाएंगे और हमारा मेकअप ना लॉन्ग लास्टिंग भी चल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर एलोवेरा जेल का इस्तेमाल करूँगी। अभी तो रेनी सीजन है तो रेनी में क्या होता है ना, स्किन ऑयली नहीं होती है बल्कि चिपचिपी हो जाती है बहुत लोगों की स्किन। फिर उसके बाद मैं यहाँ पर इस्तेमाल करूँगी फेशियल ऑयल। तो फेशियल ऑयल के लिए मैं क्या करूँगी, यहाँ पर वैसलीन ले लिया है, वैसलीन में कोकोनट ऑयल डाल दूंगी। तो इससे क्या होगा ना, फेशियल ऑयल जनरेट हो जाएगा, ऊपर से फेस की केयर भी अच्छे से हो जाएंगी, मेकअप भी काफ़ी ब्लशी ऐसा लगेगा। तो ये मेरा फेशियल ऑयल भी यहाँ पर लगा के हो गया है अच्छे से। तो दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप में मैं अप्लाई करने जा रही हूँ मामा अर्थ का ऑयल कंट्रोल फाउंडेशन, जो कि मेरे फेस से काफ़ी मिलता जुलता शेड मेरे यहाँ पर चॉइस कर लिया है। दोस्तों ये काफ़ी हमारे स्किन के लिए हेल्दी फाउंडेशन साबित हुआ है। मैं हमेशा इसे ट्राई करती रहती हूँ, लेकिन सोचा आज आपके साथ रिव्यू भी शेयर कर लेती हूँ। तो जो हमारे इंडियन स्किन टोन के हिसाब से सारे के सारे यहाँ पर कॉम्पैक्ट पाउडर और फाउंडेशन इस कंपनी ने बनाए हैं। अगर दोस्तों आप लोगों को हेल्दी के साथ साथ ग्लोइंग, शाइनिंग और हाई कवरेज फाउंडेशन चाहिए होगा तो ये बेस्ट सॉल्यूशन है हमारे लिए। तो दोस्तों अभी मैं आप लोगों को ना दो प्रोडक्ट के बारे में बताऊंगी। तो ये है फाउंडेशन और दूसरा है कॉम्पैक्ट पाउडर, जो कि ग्लो ऑयल कंट्रोल मामा अर्थ का ही कॉम्पैक्ट पाउडर है। काफ़ी अच्छा है, ऐसा फिनिशिंग लुक देता है हमारे फेस के ऊपर। अगर दोस्तों आप लोगों ने कुछ भी अप्लाई नहीं किया है स्किन के ऊपर तो आप लोग सिर्फ इसे ट्राई कर सकते हो। तो दोस्तों इस ब्रांड में जो भी शेड्स है ना फाउंडेशन के, सारे के सारे मैं अभी आप लोगों को दिखा देती हूँ। तो आपके हिसाब से आपको जो भी सूट होता होगा आप लोग यहाँ पर परचेस कर सकते हो। दोस्तों सारे शेड्स ना अपने इंडियन स्किन टोन के हिसाब से ही है, आप लोग देख सकते हो। इसके अलावा कोई भी इंडियन शेड नहीं होता है दोस्तों, बिल्कुल नहीं होता है। आप दिल खोल के इसे ट्राई कर सकते हो, स्पेशली तो इंडियन लोगों के लिए ही है। दोस्तों ये जो प्रोडक्ट है हंड्रेड परसेंट नेचुरल है। दोस्तों ब्रांड जो है हंड्रेड परसेंट इंडियन ही है। दोस्तों तो पहले बात कर लेते हैं इसके कॉम्पैक्ट के बारे में। तो कॉम्पैक्ट जो है ना हंड्रेड परसेंट ग्लोइश लुक हमें देता है। सीक्रेट है हमारे ग्लोइंग स्किन का। अगर स्किन केयर का नहीं करते हो, टाइम नहीं है तो सिर्फ ये अप्लाई कर लो, काफ़ी अच्छा ऐसा ग्लो दिखेगा। दोस्तों डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड है, ट्वेल्व आवर्स तक अच्छे से ऑयल को कंट्रोल करेगा, ऊपर से फिनिशिंग वाला लुक भी हमें प्रोवाइड करेगा।
दोस्तों पैकेजिंग मैंने आप लोगों को दिखा दी है, काफ़ी लग्जरी ऐसी थी। ऊपर से हमें ग्लास की बॉटल मिलती है दोस्तों, और इसे ना पंपिंग के सिस्टम से हमें निकालना होता है, तो सिर्फ एक पंप हमें एक टाइम के लिए काफ़ी होता है। तो दोस्तों क्वांटिटी बता देती हूँ कि आप लोगों को ये प्रोडक्ट ना कम से कम वन ईयर तक तो चलेगा ही। तो मैंने ना पिछला वाला जो प्रोडक्ट था वो कम से कम एक साल तक तो यूज़ किया, लेकिन मेरा स्किन टोन थोड़ा सा लाइट हो गया, तो सोचा कि उसका शेड चेंज करना चाहिए, तो मैंने ये नए वाले मंगा लिए। तो उसी का रिव्यू मैं आज आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ यहाँ पर। दोस्तों अगर आप लोगों को परचेस करना होगा ना तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए, साथ में उनका स्पेशल एक एप्लीकेशन भी है मामाअर्थ का और उनके ऑफिशियल वेबसाइट भी है दोस्तों। साथ में ये जो प्रोडक्ट है ना ये नायका, पर्पल, अमेजॉन और अभी तो फ्लिपकार्ट पर भी अवेलेबल हो जाते हैं हमें अगर परचेस करना होगा तो। तो दोस्तों यहाँ पर मामाअर्थ का फाउंडेशन और कॉम्पैक्ट पाउडर इस्तेमाल होने के बाद मैं यहाँ पर मेरे लिप की केयर कर लूँगी। मुझे लिपस्टिक नहीं है मेरे पास अवेलेबल आज, तो मैं ना यहाँ पर थोड़ा सा सिंपल सा जुगाड़ कर लूँगी। मैं ना यहाँ पर आई शेडो पैलेट ले लूँगी और मुझे जो भी शेड चाहिए उसका लिपस्टिक मैं मेरे लिप्स के ऊपर लगा लूँगी। जी हाँ दोस्तों, अगर हम लोग वैसलीन पहले लगा लेते हैं, फिर उसके बाद आप लोगों के पास जो भी ब्लश या फिर आई शेडो होगा, अगर हम लोग उसे ट्राई करते हैं तो काफ़ी अच्छा ऐसा लुक आता है। यहाँ पर मेरा शेड था पर्पल कलर का, तो मैंने पिंक प्लस पर्पल दोनों का कॉम्बिनेशन करके मेरी लिपस्टिक और आई शेडो यहाँ पर जनरेट किया है दोस्तों। फिर उसके बाद मेकअप को अच्छे से सेट करने के लिए मैं यहाँ पर रोज़ वाटर अप्लाई कर लूँगी,
इससे हमारा मेकअप सेट हो जाएगा। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की मेकअप ट्यूटोरियल। I hope आप लोगों को पसंद आई होगी। इसको तो पसंद आई, आप लोगों को पसंद आई कि नहीं वो नहीं मुझे मालूम। अगर पसंद आती तो कमेंट कीजिए, अगर नहीं भी पसंद आती तो क्या नहीं पसंद आया वो भी आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। आप तब तक स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, हैप्पी रहिए और हमारे वीडियो देखते रहिए। चलो बाय बाय।